दोस्तों Ather Energy 6 अप्रैल को अपनी अपकमिंग electric scooter Ather के Rizta electric scooter वो लॉन्च करने वाली है। ये एक फैमिली ओरिएंटेड electric scooter है as per Ather energy. Recently एक और वीडियो आया है Ather Energy की तरफ से। अब कंपनी ने बोला भाई लोगों को टीजर देने की क्या जरूरत है, हम खुद टीजर प्रोवाइड करते हैं। और इस बार का जो वीडियो है इसमें बकायदा Ather की जो Rizta electric scooter है उसको 400 mm वाटर के अंदर से ले जाया गया है और इसकी IP67 rating की टेस्टिंग की जा रही है। अगर इस वीडियो को अच्छे से देखते हो तो यहाँ पे जो electric scooter है उसकी सीट तो अच्छी खासी बड़ी दी गई है, डिजाइन आपको शार्प नहीं देखने को मिल रहा है, यहाँ पे थोड़ा सा राउंडिश देखने को मिलता है। फ्रंट एंड में जो एप्रोन में जो हेडलाइट है वो रेगुलर Ather के जैसा हेडलाइट नहीं है, काफी कुछ चेंजेस किए हैं। इवन जो रेयर एंड है उसको भी काफी ज्यादा चेंज किया है। यहाँ पे जो फ्लोर बोर्ड है वो भी थोड़ा सा बड़ा है as compare to Ather 450 series. But जो चीज कॉमन देखने को मिल रही है इसके वीडियो से वो है इसकी TFT screen. Same TFT screen use किया जा रहा है Ather की Rizta electric scooter में, और साथ में जो इसमें सॉफ्टवेयर यूज हो रहा है वो भी सेम Ather 450 सीरीज जैसा ही होने वाला है। तो यहाँ पे ये चीज बोलना गलत नहीं होगा कि Ather के 450 सीरीज के काफी चीजें यूज की गई है Rizta electric scooter में। डिजाइन नया है लेकिन इसका हार्ट, इसका मोटर, इसका इंस्ट्रूमेंटेशन सब कुछ आपको Ather 450 सीरीज जैसा ही देखने को मिलने वाला है। यहाँ पे जो टायर की क्वालिटी होगी वो भी सेम होने वाली है। फ्रंट एंड रियर में आपको डिस्क ब्रेक मिलने वाला है, मिड ड्राइव मोटर मिलने वाला है, जैसे Ather में है सेम वैसा ही है। बट हाँ, लुक एंड फील यहाँ पे चेंज किया गया है। अगर फैमिली ओरिएंटेड किसी को गाड़ी चाहिए then they have the option of Ather Rizta electric scooter, और किसी को स्पोर्टी टाइप की electric scooter चाहिए then they have the option of Ather 450 series, जिसमें S है, 450X है, then Apex है, जो कि एक्चुअल में काफी अच्छी गाड़ियां है और इंडियन मार्केट में काफी समय से है। इवन जो Ather की Rizta electric scooter आ रही है 6 अप्रैल को आ रही है, और तुम लोग को पता ही है फेम टू सब्सिडी 31 मार्च को खत्म हो रहा है, और जो नेक्स्ट जो सब्सिडी है मैक्स टू मैक्स 10,000 मिलने वाला है, उससे ज्यादा नहीं मिलने वाला है। तो ये जो Ather की Rizta electric scooter है ये थोड़ी सी आपको महंगी देखने को मिलने वाली है, और वैसे भी Ather की सारी सीरीज ही महंगी होने वाली है। और मैं अकेले Ather की बात नहीं कर रहा हूं, जितनी भी कंपनियां उनकी गाड़ियां बहुत ज्यादा एक्सपेंसिव होने वाली है। देखने वाली बात यह है कि कौन सी कंपनी कितनी एक्सपेंसिव अपनी गाड़ियों कर सकती है, वो देखने वाली बात है, क्योंकि काफी कंपनियां चाहती है कि उनकी गाड़ियां ज्यादा से ज्यादा बिके, तो कितना ज्यादा अपना लॉस करवा सकती है गाड़ियां सेल करने के लिए, वो भी देखने वाली बात है। हालांकि मैं आपको बता दूं, कोई भी electric scooter में देखते हो तो सबसे महंगे पार्ट होता है उसकी battery, second is the motor, third is the controller. सारी चीजों में अगर देखा जाए तो ये तीन चार चीज है जो काफी इंपॉर्टेंट है, एंड बाकी चीजें काफी कम प्राइस में इनकी हो जाते हैं। वैसे भी आजकल क्वालिटी पे काफी ध्यान दिया जा रहा है काफी कंपनी के द्वारा, तो ऐसे में जो electric scooter की जो कॉस्टिंग होती है ना वो ज्यादा देखने को मिल रही है। अब देखने वाली बात यह है कि Rizta electric scooter कितने में आने वाली है। प्रोबेबली है कि इसकी प्राइसिंग वन लाख फोर्टी के आसपास होने वाली है, और जो 450X है वो लगभग one lakh fifty five to one lakh sixty के करीब हो जाएगी।
बिकॉज जो सब्सिडी है वो तो हट ही रही है। टेन थाउज़ेंड सिर्फ़ सब्सिडी मिलने वाली तो उसमें कितना ही कम कर सकते हैं। अभी के टाइम में तो बाईस हज़ार के समथिंग समथिंग कुछ ऑफ़ मिल रहा है। आगे ये ऑफ़ भी काफ़ी कम होने वाला है। तो दोस्तों देखा जाए तो Rizta electric scooter देखो एक अच्छा खासा ऑप्शन हो सकता है उन लोग के लिए जिनको फैमिली ओरिएंटेड गाड़ी चाहिए। यानी कि घर में किसी को भी अगर गाड़ी दिया जाए तो उस पर वो गाड़ी सूट करेगी आराम से, चाहे फीमेल हो, चाहे वो मेल हो, चाहे वो यंग हो, चाहे वो थोड़ा सा ओल्ड एज हो, लेकिन सबके हिसाब से वो गाड़ी सही परफेक्टली बैठती है। जैसे अगर मैं आइस इंजन की बात करता हूँ, एक्टिवा एक ऐसी गाड़ी लगती है मेरे को जो हर कोई चला सकता है। वो उसका डिज़ाइन ही ऐसा बनाया गया है कि भाई वो लड़की चलाए, लड़का चलाए, सब पे सूट करता है। तो वैसे ही कुछ Ather ने भी इस गाड़ी के ऊपर काम किया है, डिज़ाइन पे खासकर ज़्यादा काम किया है, और जो उनके पास हार्डवेयर थे वो तो पहले से ही थे, तो उन्हीं का यूटिलाइजेशन करके इस गाड़ी को और बेहतर बनाया गया है। आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा। अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करेगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, बाय बाय। और ऐसी अपडेट आपको पसंद हो तो चैनल को चेकआउट करिएगा। वेल Ather की गाड़ी भाई टेस्टिंग तो खतरनाक चल रही है, बैटरी ड्रॉप टेस्टिंग हुई थी, उसके बाद ये 400 मीटर की वाटर टेस्टिंग, गजब की टेस्टिंग चल रही है। मिलते हैं अगले वीडियो में, बाय बाय।